हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे टेस्टी Spicy rajma. उसके लिए सबसे पहले मैंने रात को दो दो कटोरी राजमा भिगो के रख दिया था। अब ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है, जैसा कि आप सभी जानते हैं क्या करना होता है। सो, इसके लिए हम नमक भी डाली इसमें। फिर इसके लिए चाहिए हमें टमाटर, प्याज, मसाले, धनिया, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और मेथी के पत्ते। एक पैन में ऑयल गरम कर लेंगे। उसको गरम होने तक थोड़ा रखेंगे। फिर उस पैन में हम जीरा और एक लाल मिर्च फ्राई करेंगे। फिर कुछ तेज पत्ता डाल देंगे। फिर हमने टमाटो की प्योरी बना ली थी, उसको हम उसमें फ्राई करेंगे थोड़ी देर के लिए। अब जैसे कि ये फ्राई होने लगी है तो साथ ही में हमने कुकर में अपना राजमा फ्राई हो, सॉरी बॉईल होने के लिए रखा था या बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होता है। <laughs> और साथ ही में ये टमाटो प्योरी जो है वो फ्राई हो चुकी है। अब हमने इसमें हल्दी डाली, उसको मिला देंगे ताकि हल्दी का टेक्सचर थोड़ा अच्छा सा हो जाए। फिर जो राजमा हमने बॉईल करने के लिए रखा था उसे हम डाल देंगे हमारे पैन में। अब उसे भी हम मिला देंगे अच्छे से ताकि सारे जो मसा, मसाले हैं वो सब राजमा में आ जाए और उसका जो टेक्सचर टेस्ट है वो अच्छा हो जाए, सभी फ्लेवर्स मिक्स कर ले। फिर ये हम मेथी डालेंगे, कसूरी मेथी। उसके बाद हमने मसाले डाले, जो हमने मसाले कूट के रखे थे, गरम मसाले, खड़े मसाले आप कोई भी डाल सकते हैं जो आपके घर में अवेलेबल हो। फिर उसको हम थोड़ी देर फ्राई करते रहेंगे। हमने पाँच मिनट के लिए ढककर रख दिया था। अब हमने देखेंगे दोबारा, हमें देखना है कि हमारे जो राजमा है वो पूरी तरह से गल चुका है या नहीं। अब उसे थोड़ी देर और फ्राई कर लीजिए, जितना ये कड़ेगा उतना इसमें टेस्ट अच्छा आएगा। अब ये हमारा राजमा बन के रेडी हो चुका है। आप गर्मा गर्म इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है। गार्निशिंग के लिए इस पर धनिया भी डाल सकते हैं। आप ना खाएँ तो it's all depends on you. अब ये हमारा राजमा बन गया है, हमने इसे गार्निश कर दिया। अब आप मज़े से इसको डिनर में, लंच में, जैसे भी आप खाना चाहें खा सकते हैं।